नमस्कार दोस्तों, जय भारत जय उत्तराखंड। मैं हूं आपके साथ Kuldeep Rawat और इस समय आप देख रहे हैं Pahado Ka Raahi Channel. हमेशा पहाड़ों के राही चैनल का मकसद रहा है पहाड़ में, उत्तराखंड में लोगों को जागरूक करना, चाहे स्वरोजगार के प्रति हो, चाहे कोई भी समस्या हो उसके लिए आवाज़ उठाना। आज हम बात करेंगे क्षेत्र में टूरिज़्म को बढ़ाने के लिए कैसे हम यहाँ पे रोज़गार पैदा कर सकते हैं टूरिज़्म को बढ़ावा देके। मेरे साथ यहाँ पे गढ़वाल विश्वविद्यालय के जो है एलुमनी एसोसिएशन के सेक्रेटरी और जो है जेड फिलिट जो है काफ़ी नामी गिनामी कंपनी है उसके बिजनेस हेड श्री Mahipal Rawat जी हैं। रावत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे।
Thank you, thank you Kuldeep.
आ, सबसे पहले दोस्तों मैं रावत जी के बारे में खास बात बता दूं, रावत जी उन चुनिंदा आदमियों में से हैं जिन्होंने पहाड़ से, उत्तराखंड से पढ़ाई करके एक इस लेवल तक पहुंचे हैं। आज जो है पूरे भारत में उनको लगभग काफ़ी लोग जानते हैं, काफ़ी नाम है। अक्षय कुमार से लेके कई क्रिकेटर से लेके हर जगह उनकी फ़ोटोज़ हम इंटरनेट पे देखते हैं। रावत जी, इतना बड़ा अचीवमेंट पाना, एक गांव, छोटे से गांव से इतने बड़े तक जाना, कभी सोचा था?
आ, कुलदीप, देखो ऐसा होता है कि अगर आपके मन में है कि आपको कुछ करना है तो डेफिनेटली जो है वो कहीं ना कहीं से आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है।
हम्म हम्म
और उसके बाद फिर साथ में पढ़ाई करके और फिर जो हम एक टूरिज्म मैनेजमेंट करने के बाद एक मौका मिला, वो हमारा एक यस डिफरेंट था वो।
हम्म हम्म डिफरेंट था।
यस,
आ, आप शायद रणगांव से बिलोंग करते हैं, तो रणगांव यहाँ पे एक छोटा सा गांव है और काफ़ी दूर वहाँ पैदल चलना पड़ता है और उसी गांव से आपने पढ़ाई करी, अपनी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई शायद आपने ट्वेल्थ तक की है ना।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, यस यस यस।
उसके बाद आप जो है आगे की पढ़ाई के लिए कहाँ गए?
आ, उसके बाद मैं गढ़वाल यूनिवर्सिटी श्रीनगर गया था और वहाँ से जो है मैंने बीएससी किया था।
हम्म हम्म हम्म
एंड बीएससी करने के बाद हमारे पास मौका होता है कि हम लोग प्रोफेशनल कोर्सेज करें।
हम्म हम्म
आ, कुछ लोग बीएड करते हैं, कुछ लोग जर्नलिज्म का कोर्स करते हैं। तो मुझे उस time master in tourism management करने का मौका मिला था और फिर जो है मैंने मास्टर इन टूरिज्म मैनेजमेंट किया था।
हाँ हाँ चलो जरा।
और मास्टर इन टूरिज्म मैनेजमेंट करने के बाद फिर आ, हम लोगों ने जो है इंडस्ट्री में गए और फिर हम लोगों को जो है वहाँ पर ट्रैवल इंडस्ट्री में जॉब करने का मौका मिला।
हम्म
सो ये हमारी टोटल जर्नी है।
हम्म टोटल जर्नी है। रावत जी, अगर मैं बात करूं क्षेत्र में टूरिज्म की, क्योंकि इस समय उत्तराखंड का युवा रोजगार के लिए दर दर भटक रहा है, आपने भी ये जीवन देखा है, आपने भी ये झेली होगी, आप भी एकदम से इतने हाई पोस्ट तक नहीं पहुंचे, ये आपने भी परिस्थिति देखी है। टूरिज्म की हम बात करें, उत्तराखंड इतना मतलब सुंदर है, शुद्ध हवा है, यहाँ पे जो है देवीय स्थान है, कैसे हम टूरिज्म से जोड़ेंगे इसको?
आ, देखो कुलदीप, आ, क्या जैसे अभी आपने स्लोगन देखा होगा वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का, आ, वो था रूरल डेवलपमेंट।
हम्म हम्म
गांव का विकास होगा तो सब जगह विकास होगा।
हम्म
एंड एक टूरिस्ट जब कहीं भी घूमने आता है तो उसके लिए जैसे आज हमारे यहाँ पे गेस्ट हाउसेस हैं, रोड की कनेक्टिविटी है, आ, इसमें जो है कैसा हम लोगों का उसमें खाने पीने की अरेंजमेंट है, चाहे वो हमारा, हम कहते हैं कि हमारा हेरिटेज प्रॉपर्टी है तो हमने उसको कैसे डेवलप किया हुआ है, हम कहते हैं हमारा वो एक लोकल फूड है, उस फूड को हम किस तरह से आ, एक जिसको हम बोलते हैं परोसने का काम कर रहे हैं, वो एक बहुत डिफ्रेंशिएट करता है।
हम्म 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 हम्म
और आज की डेट में अगर हम किसी भी स्टेट में जाते हैं तो डेफिनेटली लोग जो है कल्चर को जानना चाहते हैं, और जब बात किसी कल्चर की आती है तो वो पहले जो है टूरिज्म से ही स्टार्ट होती है।
हम्म हम्म
सो तो टूरिज्म एक ऐसा ऐसा सब्जेक्ट है, अगर हमें आ, किसी एरा का डेवलपमेंट करना है हमें किसी भी क्षेत्र को जो है एक लेवल पर लाना है तो डेफिनेटली जो है road connectivity and water supply जो उस एरिया में होनी चाहिए वो एक सबसे बड़ी चीज़ है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। रावत जी, अगर टूरिज्म की मैं बात करूं, रोड कनेक्टिविटी की आपने बात करी और पहाड़ में इस समय विकास की अगर हम बात करें तो एजुकेशन, रोजगार और रोड, मेरा कहना है कि रोड सबसे पहले ज़रूरी है।
यस
क्या लगता है गवर्नमेंट अच्छा इनिशिएटिव ले रही है अभी इस समय रोडों के लिए?
यस यस रोड अगर बनेगा तो डेफिनेटली जो है उस एरिया का डेवलपमेंट होगा।
हम्म।
जब रोड बनती है तो फिर उस एरिया में लोग बसते हैं और वहाँ पे जो है कोई भी टूरिस्ट आ सकता है और जब टूरिस्ट आएगा तो टूरिस्ट डेफिनेटली जो आएगा वो पैसा भी खर्च करेगा और एक लोगों की अर्निंग होगी।
हम्म। हम्म।
आज हमारे धुमाकोट में अभी तक यहाँ पे कोई भी टूरिज्म गेस्ट हाउसेस नहीं है, यहाँ पे कोई इस तरह का इंफ्रा डेवलप नहीं हुआ अभी तक कि जो यहाँ पे कोई फॉरनर्स आए।
हम्म। हम्म।
सो अब हो रहा है, जैसे होटल्स बन रहे हैं, गेस्ट हाउसेस बन रहे हैं, रोड कंस्ट्रक्शन हो रहा है, यहाँ पे इन्वेस्टर्स आएंगे, कोई अपना पैसा इन्वेस्ट करेगा और जब तक उस पैसे इन्वेस्टमेंट का आरओआई नहीं आएगा तो आ, कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा और फिर उसके बाद टूरिज्म का बढ़ना मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
सो, एक अपने आप में एक बड़ी कामयाबी है कि रोड कंस्ट्रक्शन हो रही है एंड जिस तरह से पूरे हिंदुस्तान में जो है गवर्नमेंट ने जो है रोड कंस्ट्रक्शन का एक सबसे बड़ा जिम्मा उठाया, ये सबसे बड़ा ही इम्पोर्टेंट है कि हम अपने टूरिज्म को इम्प्रूव कर सकते हैं।
हम्म। इस समय काफ़ी दूर से केदारनाथ से आए हुए यहाँ पे Pawan Kothiyal जी भी हैं, जो केदारनाथ स्मृति वन के जो है अध्यक्ष भी हैं और गढ़वाल विश्वविद्यालय के जो है प्लेसमेंट सेल के जो है मेंबर भी हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका भी।
धन्यवाद कुलदीप जी।
अ, सबसे पहले तो कैसा लगा हमारा क्षेत्र?
क्षेत्र बहुत ही फैंटास्टिक है, मुझे लगता है सर ये अनएक्सप्लोर्ड है, अभी एक्सप्लोर नहीं किया गया इसको। बहुत अच्छा लगा और पहले भी आया था मैं, तो मैंने रावत जी से बोला था कि महिपाल से कि यार आपके यहाँ मैं दोबारा आना है और ऐसा मौका मिल गया सर सिक्स मंथ में कि मैं आपके गांव आया और मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ हाँ।
ऐसे बादल हैं और ये गांव जो हैं और बिल्कुल डेवलप्ड है।
हम्म हम्म।
नैनीडांडा ब्लॉक अपने आप में एक ऐसी जगह है सर जहाँ मन करता है कि आएँ और लोग एक्चुअली बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, क्योंकि मेरे मित्र भी हैं और कुछ मैं एक दो के नाम भीष्म कुकरेती जी सुनेंगे आपने कि वो बहुत एक राइटर भी हैं यहाँ पे और काफ़ी उनका रहता है।
आए। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
राजवंत संतोष।
राजबंधु संतोष हमारा अदाली खाल का है।
हम्म।
तो बहुत सारे ऐसे इंटेलेक्चुअल हैं कि जहाँ पे मन करता है ये दोस्ती भी हमारी, दूसरा है दूसरे फिर ये जगह है अनएक्सप्लोर्ड है सर, क्योंकि ये तो इधर कुमाऊं रीजन और पौड़ी का जो बीच का सेंटर है तो वो थोड़ा इग्नोर सा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
तो यहाँ पे विकास और एक विश्वास की बहुत बड़ी ज़रूरत है मुझे लगता है कुलदीप जी।
हम्म हम्म।
और जो आप काम कर रहे हैं, आपका मैं चैनल फॉलो करता हूँ आपको और पहाड़ों के राही, और आप हमारे साथ जो प्रोजेक्ट है बैक एंड ब्लैक में भी जुड़े हुए हैं, तो आपके जो मुद्दे रहते हैं जो ग्रास रूट लेवल से आप उठाते हैं और उस प्रोसेस में जो आप अपनी कंट्रीब्यूशंस देते हैं, तो ये अपने आप में से मील का पत्थर साबित होगा मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म
और विकास की जो धारा है, जो विश्वास की है, ये ज़रूर कहीं ना कहीं हमारे जो इलाका है वहाँ पे लोगों को कुछ आगे बढ़ने के लिए मौका मिलेगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
जो पर्यटन की अगर बात करें तो पर्यटन अपने आप में यहाँ पे बड़ी नैसर्गिक सौंदर्य है और यहाँ पे जैसे जैसे ये गेस्ट हाउस है जहाँ पे हम आए, गवर्नमेंट ने हमें अपॉर्चुनिटी दी रहने की, तो और ऐसे जो प्राइवेट ऑनर हैं, अगर छोटे छोटे जो अपने थोड़े रिजॉर्ट है, विलेज डेवलपमेंट है और जो अपने होम स्टे हैं उन्हीं को कन्वर्ट करें, घर को भी बनाएं जिससे कि रिवर्स प्लान भी होगा और लोग अपने घरों में वापस आएंगे, उनके भी अच्छा भी लगेगा और एक डेवलपमेंट भी होगा, क्योंकि गवर्नमेंट तो पूरा रोड कनेक्टिविटी सब कुछ दे रही है और उसके साथ जो डेवलपमेंट की जो ज़रूरत है, लोगों को भी एक पब्लिक पार्टनरशिप में आना बहुत ज़रूरी है लगता है मुझे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बहुत ज़रूरी है। हाँ। महिपाल जी, आप टूरिज्म एक्सपर्ट हैं इस समय जो है काफ़ी मैंने देखा आप जो है काफ़ी चाहे पर्यटन मंत्री हो चाहे वन विभाग के कमिश्नर से लेके आप हर जगह लोगों को इस समय कनेक्ट करते हैं, लोगों तक उनकी बात पहुंचाते हैं, कई चीज़ें हैं। बात अगर मैं टूरिज़्म की करूं तो सिर्फ रोड आने से ही क्या टूरिज़्म बन जाएगा? उसके लिए अगला इनिशिएटिव अगर मैं आपके पर्सनल माध्यम से पूछूं तो क्या स्टेप होगा नेक्स्ट?
आ, देखो, किसी भी इंडस्ट्री को चलाने के लिए डेफिनेटली हमें प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़ती है और जब प्रोफेशनल होते हैं तो वो उस इंडस्ट्री को एक स्ट्रक्चर्ड मोड में लाते हैं, अदरवाइज वो एक जैसे चल रही है वैसे चलती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो, हमारा सबसे बड़ा मेन इनिशिएटिव होगा कि हमारे यहाँ पे डिग्री कॉलेज है पटेडा में और जिसमें कि कोर्सेस हैं।
हम्म। हम्म।
हम चाहते हैं कि उसमें PG diploma in tourism management का कोर्स आए और यहाँ के बच्चे जो है ट्रैवल का कोर्स करें एंड इसको जो है प्रोफेशनली क्रिएट करके एक डिफरेंशिएट प्रोडक्ट की तरह बनाएं और उसके बाद जो है वो इंडस्ट्री में जाएँ, ट्रेनिंग करके आए, कोई होटल्स में जाएगा, कोई ट्रैवल एजेंसी में जाएगा, कोई एयरलाइंस में जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
एंड ट्रेनिंग करने के बाद एक एक थ्योरी है that is the learn and return.
हम्म।
पहले सीखो, उसके बाद काम करो और फिर अपने एरिया को वापस करो। कुछ लोग आके इन्वेस्ट करते हैं, कुछ लोग आके सोसाइटी को क्रिएट डेवलपमेंट करते हैं एंड कुछ लोग आके जो है एजुकेशन को प्रमोट करते हैं।
हम्म।
सो पहला मोटो हमारा होगा कि अपने इस एरिया में ट्रैवल मैनेजमेंट का कोर्स करवाना, जिससे कि अधिक से अधिक प्रोफेशनल्स रेडी होंगे इंडस्ट्री के लिए।
हम्म। हम्म।
दूसरा मोटो हमारा होगा कि हम अगर दिल्ली में हैं और अगर हम ऑलरेडी इंडस्ट्री में हैं तो उन बच्चों जो बच्चे कोर्सेज कर रहे हैं उनको जो है अच्छी जगह पर ट्रेनिंग करवाना, जो हम अभी भी कर रहे हैं।
हम्म।
इवन अभी हम लोग गढ़वाल यूनिवर्सिटी में हैं।
मैं एक चीज़ मैं रुकना चाहूँगा कि जो Mahipal Rawat जी हैं, मेरे काफ़ी अच्छे मित्र हैं और मैंने देखा है पिछले जो दो दशक से जो लोगों को इन्होंने अपॉर्चुनिटी दी है तो ये चिरस्मरणीय है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे अगर टोटली टोटलिटी में बात करूँ तो मोर देन थाउजेंड्स लोगों को इन्होंने कनेक्ट किया है।
क्या?
मुझे मुझे याद है आ, मुझे मुझे याद है जब हम मैं अभी I think दो तीन साल हो चुके हैं और पाँच साल हो चुके हैं।
और वो देखो एजु
यहाँ से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ट्वेल्थ पास करके गए थे, हमारी कंपनी में आए।
हम्म। हम्म।
हमने उनको अपने कंपनी में जो है पहले उनको ट्रेनिंग दी, फिर हमने उनको जो है एक मैनेजमेंट ट्रेनिंग रखा, जबकि उनको कुछ नहीं आता था।
हम्म। हम्म।
फिर मैनेजमेंट ट्रेनिंग रखने के बाद हमने उनको जो है उनकी कंप्यूटर स्किल को डेवलपमेंट किया, उनकी हमने ग्रूमिंग की
ग्रूमिंग की उनकी।
हम्म।
और आज वो हमारे ही कंपनी में है। कई सारे ऐसे लोग हैं कि जो एक मैनेजमेंट में काम कर रहे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं और अपने पूरी फैमिली को जो है एक पाल रहे हैं और एक अच्छा मैसेज दे रहे हैं कि हम ऐसा नहीं कि पढ़ाई करके सब कुछ होगा, बट यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट की सबसे बड़ी ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अगर या अगर स्किल्स डेवलपमेंट होगा, लोगों को अगर एक मौका मिलेगा, अगर सौ लोग पढ़ेंगे तो डेफिनेटली उसमें से पाँच सक्सेसफुल होंगे।
सबसे बड़ी हम्म। हाँ।
हमारे फ्रेंड है अदाली खाल के राजवीर संतोष, हम साथ जब टूरिज्म मैनेजमेंट करते थे उसके बाद वो नेवीएल में गए and as a lieutenant commander retire हुए और अभी वो वेदांता पीएलसी में इन टॉप पोजीशन पे हैं।
हम्म।
सो हमें भी उनको देखकर प्राउड हुआ कि वो सैनिक स्कूल पढ़ने के बाद जब हम साथ आए और हमारे साथ हमने उनके साथ सीखा, एक सीखने का मौका मिला। सो अपने आप में यही होता है कि कहीं ना कहीं से कोई ना कोई आपकी स्किल डेवलपमेंट करता है।
हम्म
कुलदीप जी, मैं कहना चाहूँगा कि आप अगर आज हमारे साथ में तो बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म हम्म।
और ऐसा नहीं कि हम लोगों ने वो जिसके पैर पड़े न बिवाइयाँ वो क्या जाने पीर पराई। हम भी कहीं इंग्लिश मीडियम कॉन्वेंट से नहीं पढ़े हैं, हम भी स्कूल में पढ़े हैं प्राइमरी से। अपने बाल्यकाल में हम भी गुरुजी के लिए लकड़ी और ककड़ी लेके जाते थे और जो लकड़ी ककड़ी का जो स्वाद है वो शायद आज हमें महसूस होता है कि नहीं, गांव में लोगों पे कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स होती है, क्या उनके कंस्टेंट हैं, क्या डेवलपमेंट है।
<laughs>
तो बहुत छोटे से गांव से उठे हैं जैसे राव महिपाल जी, और उसमें जाके फिर आगे बढ़े, फिर अपनी चीज़ों को आगे लेके जा रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
या हम लोग अपने गांव से लेके ग्लोबल की बात करते हैं आज, तो वो चीज़ है।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे लगता है सर ये एम एल के मिशन है, पर्यटन बहुत बड़ा माध्यम है जहाँ पे डेवलपमेंट हो सकता है, वहाँ पे कल्चर को कनेक्ट करके कंसर्न्स को लेके बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे अपना कल्चर को प्रोटेक्ट करें, अपने डेस्टिनेशन को दिखाएं और लोगों को रोज़गार दें।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ। एग्जैक्ट रोजगार दें बहुत
रोज़गार देना बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है। स्किल डेवलपमेंट जो रावत जी ने बोली, ये कॉलेज लेवल पे, आप जैसे नैनाना ब्लॉक है, यहाँ पे बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, तो जो लर्न और रिटर्न की भी बात की महिपाल जी ने, तो वो चीज़ वहाँ पे लोग जो बाहर हैं वो आएँ और बच्चों को ग्रूमिंग करें।
हम्म। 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 हाँ। बिल्कुल।
यूनिवर्सिटी से सेक्रेटरी हैं इस समय, तो ये बहुत बड़ी एक छोटे से गांव जो सामने इनका गांव अगर मुझे लगे तो दिखाना चाहिए आपको, मुझे लगता है इनका क्या नहीं, नहीं इनका रणगांव दिखाना चाहिए रावत जी के साथ महिपाल रणगांव का जो, हाँ
हम्म। दिखाना नहीं नहीं बिल्कुल। कैमरामैन से निवेदन करूंगा थोड़ा रणगांव यहाँ से दिखा दीजिए। रणगांव जो है आ, कैमरामैन से निवेदन करूंगा अभी कोहरा भी लग गया है पहाड़ में जो है मौसम का कोई भरोसा नहीं रहता, धूप कब आ जाए बारिश कब आ जाए, है ना।
ये जो नीचे जो सामने
रावत जी बात मैं अगर कल्चर की करूं, अगर मैं राजस्थान में जाता हूं तो वहाँ का टूरिस्ट अगर वहाँ के कल्चर से प्रभावित होता है, देखते हो आपकी रेस्टोरेंट से लेके रिजॉर्ट से लेके वहाँ पे जो नृत्य किया जाता है वो राजस्थानी कल्चर में जो होता है अलग ही नृत्य किया जाता है, बंगाल में जाओ आप वहाँ अलग ही होता है। हमारे उत्तराखंड का कल्चर इस समय कहाँ पे है?
हाँ एब्सोल्युटली कुलदीप, ये एक अपने आप में बड़ा क्वेश्चन है और बड़ा एक इम्पॉर्टेंट
हम्म।
चैलेंज भी
या चैलेंज भी है और इस टॉपिक पे चर्चा होनी चाहिए।
हम्म।
आ, जब तक आज का ज़माना जो है ओटीटी प्लेटफॉर्म का है और जब तक चीज़ें जो है लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगी तो दिखेगा नहीं, वो बिकेगा नहीं।
हम्म। हम्म।
आ, हमारे कल्चर की बात है तो हमारे कल्चर में जो हमारे लीजेंडरी जो हमारे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो हमारे आर्टिस्ट हैं, जो हमारे आ, लोग जो आ, इस इस कला में हैं, उन लोगों को प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए। और सबसे पहले तो अगर हमें इस एरिया को प्रमोट करना है तो यहाँ पे शूटिंग होनी चाहिए। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे बड़े बड़े आर्टिस्ट आएँ, यहाँ पे शूटिंग हो, हमारे इलाके के लोग जो है उनसे जुड़ें।
एकदम। हाँ। हम्म।
और जब हमारे ये जो फोक जो हमारे वाद्य यंत्र होते हैं, ढोल दमाऊ हो गया एंड जो भी, इन लोगों को मौका मिलेगा, ये लोग शूटिंग करेंगे और कहीं ना कहीं से कनेक्टिविटी हो गई।
हम्म। कनेक्टिविटी
सो हम चाहते हैं कि इस एरिया में शूटिंग हो, यहाँ पे जितने भी हमारे टॉप आर्टिस्ट हैं अपने उत्तराखंड में, उनको यहाँ पे इन्वाइट किया जाए।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा जो है यहाँ पे कल्चरल कॉलेज खोला जाए, क्योंकि आज उत्तराखंड गवर्नमेंट जो है इनिशिएटिव कर रही है कि हमें कल्चरल कॉलेज खोलना चाहिए।
हम्म।
और जब हमारे पर्यटन मंत्री जो हैं, आप एक सबसे बड़े मिस्टर सतपाल जी महाराज जी हैं, और उनका एक सबसे बड़ा फोकस है कि हमें जो है ये चीज़ें करनी है।
सतपाल महाराज। हम्म।
तो और इसके लिए जो है जब तक हमारे कल्चरल जो ये
कुछ आगे बात हुई है सतपाल महाराज जी से, पर्यटन मंत्री से आगे कोई बात हुई है?
यस यस हम हमने एक वेबिनार में मंत्री जी को बुलाया था और हमने उनको तीन चीज़ों की बात की थी।
हम्म।
पहला तो ये था कि हम लोग ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काम करें।
हम्म।
दूसरा जो है हमारा जो उत्तराखंड है यहाँ पे जो है फॉरेन स्टूडेंट यहाँ पढ़ने आने चाहिए। जब यहाँ पे फॉरेन स्टूडेंट यहाँ पढ़ने आएंगे फिर उसके बाद जो है यहाँ के आ, यहाँ के हमारे कल्चर में चेंज होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो हमारे आर्टिस्ट हैं, जो हमारे लोग हैं, ये हमारे जो फॉरेन में जो लोग रह रहे हैं, एन रह रहे हैं, उनके बच्चों को पढ़ाया जाए, उनको कल्चर के जो है प्रोग्राम करवाया जाए और ऑनलाइन और ऑफलाइन जो है हमारी कनेक्टिविटी की जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
डेफिनेटली अगर हमारे इंस्ट्रूमेंट्स, हमारे हमारी बोली और हमारी जो ये भाषा अगर आगे बढ़ेगी तो कल्चर अपने साथ, क्योंकि कल्चर जो है वो एक टेंजिबल और इनटेंजिबल हेरिटेज दोनों में आता है।
हम्म।
और जब तक जो हमारे कल्चर से रिलेटेड जो हमारी चीज़ें हैं वो सारी परफॉर्मिंग आर्ट है। जैसे हम कहते हैं मांगल है, जागर है।
हम्म। हम्म।
मांगल गाना या जागर गाना ही सब कुछ नहीं है, उसके अंदर जो नृत्य होता है, उसके जो भाव आते हैं, उसको प्रमोट करना सबसे बड़ा काम है।
हम्म।
सो, अभी हम लोगों ने एक इनिशिएटिव लिया हुआ है थ्रू गढ़वाल यूनिवर्सिटी।
हम्म।
हम लोग हमारे जो जागर, मांगल और जो हमारे परफॉर्मिंग आर्ट है, इसको हम यूनेस्को ले जाएंगे। इसमें मैं, pawan kothiyal, हमारे प्रोफेसर डी आर पुरोहित जी जो हमारे गढ़वाल विश्वविद्यालय में कल्चरल के जो है हेड हैं, इसके अलावा जो हमारे साथ हमारे आर्टिस्ट जुड़ रहे हैं, इसको जो है इस कला को हमारा अब एक ही उद्देश्य है कि हम इसको यूनेस्को ले जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब ये यूनेस्को जाएगा तो इसको वहाँ पर रजिस्टर्ड होगा, पूरे विश्व जानेगा कि हमारे ये चीज़ें क्या हैं, कैसे ये परफॉर्म, कैसे भाव आता है और कौन किस तरह से इस भाव का क्या इसका इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
एंड उसके बाद डेफिनेटली जो है ये चीज़ें प्रमोट होंगे। एंड जब इसे लोग देखेंगे, लोगों की डिमांड होगी, जब प्रोफेशनल की डिमांड होगी तो टूरिज्म बढ़ेगा। और जब यस
बढ़ेगा।
अच्छा, मैं मैं कुलदीप जी,
आ, प, हाँ पवन जी, थोड़ा सा आपको रोकूंगा। मैं एक सवाल और पूछना चाहता हूँ कि टूरिज्म की हम बात करें, मैंने रोड भी ला दी, मैंने होम स्टे भी बना दिया, ठीक है। अब कोई आदमी आएगा यहाँ पे घूमने फिरने के लिए आता है तो जाहिर सी बात है मैंने पहाड़ देख के कितने दिन तक खुश रहूँगा, एक दिन, दो दिन, एक हफ्ता। उसके अलावा एडवेंचर एक्टिविटी, ये अभी कुछ प्लान है?
बिल्कुल ये एक पार्ट ऑफ प्रोडक्ट है। अगर आप उत्तराखंड के प्रदेश में अगर बात करें तो यहाँ पे एडवेंचर भी है, यहाँ पे होम स्टे भी है, यहाँ पे माउंटेनिंग भी है, यहाँ पे पिलग्रिमेज भी है, यहाँ पे विलेज वॉक भी है, यहाँ पे राफ्टिंग भी है।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ पे पूरा एक सॉर्ट ऑफ बास्केट, अगर मिनी वर्ल्ड कह सकें उत्तराखंड को, तो यहाँ पे सब कुछ है।
हम्म। सब कुछ है।
तो वो सब कुछ को प्रमोट करने के लिए आपको एरियाज डिफाइन करने, जैसे मुझे लगता है बहुत वर्जिन डेस्टिनेशन है रनगांव और धुमाकोट नैनीडांडा ब्लॉक, तो यहाँ पे बड़ा स्कोप है, बहुत सुंदर लोकेशंस हैं, इन लोकेशंस को लोग सेल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
साथ साथ फिर हमारा जो खाना है, जैसे आपका एक पहाड़ी बाबू रेस्टोरेंट है, और वहाँ हमने सुना था कि काफ़ी अच्छे लजीज जो पकवान है, कोदे का, मंडवे का, खीर, वो सब बना के खिलाते हैं आप।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसा एक कंसेप्ट है और उस कंसेप्ट को, क्योंकि आपने वही बात बोली जैसे कि हम लद्दाख में जाते हैं तो वहाँ कुछ और खाते हैं, राजस्थान में जाते हैं कहीं चूरमा बाटी खा रहे हैं बिहार में, क्या उत्तराखंड का कुछ ऐसा खाद्य पदार्थ नहीं है कि जहाँ पे हम लोग उसको बढ़ाएं?
हाँ। हम्म। एग्जैक्टली बिल्कुल। हम्म।
तो हमारे जो प्रोफेसर हैं सर्वेश उनियाल जी, डॉक्टर सर्वेश उनियाल गढ़वाल यूनिवर्सिटी में, तो उनकी एक बुक है पकवान, उत्तराखंड के पकवान उत्पाद,
सर सलीका।
हम्म।
सैर सलीका का वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं और उनका एक बुक भी है उत्तराखंड के पकवान।
हम्म। हम्म।
तो उसमें मैंने देखा तो मैंने इतनी हेरिटेज है लेकिन आज तक किसी ने सोचा नहीं है।
हम्म।
और ये बात हम यूनिवर्सिटी में लेके जाते हैं, हम महिपाल जी के थ्रू, मैं हमने सतपाल महाराज जी को भी बात बताई कि भाई हमारे पकवान है, कुछ तो एक स्टेट फूड को निकालो, या मंडवाई है तो मंडवा खिलाओ, कोदे की रोटी खिलाओ, बाड़ी खिलाओ, हलवा खिलाओ, कुछ तो खिलाओ।
एग्जैक्टली बिल्कुल। हाँ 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 हाँ।
तो जब बाहर के लोग खिला रहे हैं तो हम कहाँ पीछे हैं?
एग्जैक्ट
कुलदीप, जो हम बात कर रहे हैं वो इनफैक्ट टैलेंट पूल बनना चाहिए, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे देखो सब जगह लोग पढ़े लिखे हैं, सब जगह लोग प्रोफेशनल्स भी हैं,
टैलेंट पूल बनना चाहिए।
हम्म।
लोग फाइव स्टार से ऑब्वियसली जॉब करते हैं और आते हैं, बट जब तक टैलेंट पूल क्रिएट नहीं होगा तब तक डेवलपमेंट नहीं होगा, क्योंकि हर कोई यहाँ पे अपना यहाँ पे लोग पढ़ाई करते हैं या कोई भी यहाँ पे जो जॉब करता है वो अपने बच्चों को देहरादून भेज देते हैं, कोटद्वार भेज देते हैं, उनके बच्चे वहीं पर जाकर पढ़ के सेट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर हमें इस एरिया को डेवलप करना है तो डेफिनेटली प्रोफेशनल हमें चाहिए, क्योंकि हज़ार साल से सौ साल से वही हमारे वही हमारे इंस्ट्रूमेंट है, वही हमारे काम करने का तरीका है, वही हमारे जो बिजनेसेस हैं।
हम्म। हम्म।
अब हमारे जैसे बकरी पालन है, जो हज़ार साल पुराना बकरी पालन था वो भी वही चल रहा है।
हम्म।
वही बंदा आठ बकरी रखता है, आठ बकरी के बाद दस बकरी रखता है, अगर उसको बाघ लेके गया तो कुछ नहीं होने वाला।
हम्म।
बिजनेस न बल्कि वो हमारी रोजी और हम उसको बोलते हैं कि जो हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी हम वो जी रहे हैं। सो उसको अगर हमें कन्वर्ट करना है तो हमें कहीं ना कहीं प्रोफेशनल की तरफ जाना पड़ेगा, हमें कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट की तरफ जाना पड़ेगा और कहीं ना कहीं हमें टैलेंट पूल क्रिएट करके जो है एक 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 कम अप करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
सो डेफिनेट उसके बाद जो है इंडस्ट्री को एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। हम्म। हम्म। हम्म।
सो, जब तक हम उसको, आज हम कहते हैं हम टूरिज्म प्रोफेशनल है, हमने जब टूरिज्म मैनेजमेंट कोर्स किया तो हमें यही सिखाया गया था कि हमें प्रोडक्ट कैसे बनाना है। अगर आज हम कहते हैं डेस्टिनेशन को हमें एक्सप्लोर करना है, जैसे यहाँ पे हमारे पास फॉरेस्ट भी है, हमारे पास यहाँ पे वाइल्ड लाइफ भी है, हमारे पास यहाँ पे एडवेंचर स्पोर्ट्स भी है, हमारे पास यहाँ पे जो है रॉक क्लाइंबिंग कर सकते हैं, बट इन सबको जो है क्लब करने के लिए, इन सबको जो है प्रमोट करने के लिए हमारे पास आप जैसे लोग, आप जैसे पहाड़ों का राही डिजिटल मीडिया चाहिए जो कि इसको एक पटल पर ला सकें।
हम्म। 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 एक प्लेटफॉर्म। हम्म।
अभी आप, हम जब भी देखते हैं आप गांव की चीज़ें दिखाते रहते हो, एक बेसिक चीज़ दिखाते हो, एक पॉजिटिव चीज़ दिखानी ज़रूरी है, न बल्कि पहाड़ों में बारिश हो गई, पहाड़ टूट गए, सड़कें टूट गई,
हम्म।
तो टूरिस्ट टूरिस्ट आ भी रहा
जब भी मैसेज यस और
हम्म।
होगा वो भी नहीं आएगा,
और नहीं, और जो मीडिया का जो सबसे बड़ा रोल है, मीडिया को पॉजिटिव दिखाना पड़ेगा।
वो भी नहीं, वो भी नहीं है। एग्जैक्ट।
हम भी कल आए थे, देखा हमने धनगढ़ी में बारिश आ गई,
पॉजिटिव बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
बाढ़ आ गई है, हम चाहते थे हम उसको भी एक बम बना करके हमने यहाँ पे, लेकिन हमें जब तक हम पॉजिटिव क्रिएट नहीं करेंगे तब तक यहाँ पे जो है ये चीज़ें बहुत टफ है।
पॉजिटिव है चीज़ क्रिएट करनी पड़ेगी। एग्जैक्टली।
Thank you,
तो दोस्तों ये थे मेरे साथ pawan kothiyal जी और Mahipal rawat जी, जो इस समय टूरिज्म में काफ़ी काम कर रहे हैं उत्तराखंड से रिलेटेड, और काफ़ी हद तक जो है लोगों को जागरूक भी किया है और धरातल पे भी जो है उन्होंने काफ़ी प्रयास किया है। तो देखते हैं कितना सफल वो होते हैं और हम भी उनसे जुड़े हुए हैं। निरंतर उनकी जो भी एक्टिविटी होगी, जो भी यहाँ पे इम्प्लीमेंट होगा, वो ज़रूर आप तक पहुँचाएंगे। देखते रहेगा मेरा चैनल Pahado Ka Raahi। जय भारत, जय Uttarakhand।
thank you Kuldeep, good luck to you.
Thank you.